बिहार के गवर्नर श्री फागु चोमान जी बिहार के मुख मंत्री स्रिमान नितिश्कुमार जी केंद्री मंत्री मंडल की मेरे सहयोगी स्री जविशंकर जी विके सींजी आरके सींजी बिहार के डिप्रिश्कुमार जोड़ा जाएगा मुझे विश्वास है कि नितिश्जी के सुशासन में द्रड निश्चे के साथ आगे बढ़ते बिहार में इस योजना पर भी तेजी से काम होगा साथियों भारत के गाउं में इंटरनेट का उप्योग करने वालों की संख्या कभी शहरी लोगों से जादा हो जाएगी ये कुछ साल पहले तक सोचना भी मुश्किल था गाउं की महलाएं, किसान, गाउं के युवा भी इतनी आसानी से इंटरनेट का इस्तमाल करेंगे इस पर भी बहुत लोग सवाल उठाते थे लेकिन अब ये सारी स्थित्यां बदल चुकी है आज भारत डिजिटल ट्रांजेक्शन करने वाले दुनिया के सबसे अग्राणी देशों की खतार में है अगस के ही आख़ों को देखे, चरब अगस के तो इस दोरान लगबक तीन लाग करोड रुपिय का लेंदेन यूपियाई के माद्यम से हुआ, मुबाइल फोन के माद्यम से हुआ कोरोणा के इस समय में डिजिटल भारत अभ्यान ने देश के सामान ने जन की बहुत मदद की है साथियों इंटरनेट का इस्तमाल बढ़ने के साथ साथ अब ये भी जरूरी है कि देश के गावों में अच्छी क्वालिटी तेज रप्तार वाला इंटरनेट भी हो सरकार के प्रयासों की बज़़ से देश की करीब डेड़ लाग पंचायतों तक फाइबर अप्टिकल फाइबर पहले ही पहुँच चुका है यही नहीं बीते छे साल में देश भर में तील लाग से अधिक कॉमन सर्विस सेंटर भी ओनलाइन जोड़े गए हैं अब यही कनेक्टिविटी देश के हर गाउं तक पहुँचाने के लक्ष के साथ देश आगे बढ़ रहा है जब गाउं गाउं में तेज इंटरनेट पहुचे गाउं तो गाउं में पढ़ाई आसान होगी गाउं के बच्चे हमारे ग्रामिन युवा भी एक क्लिक पर दुनिया की किताबों तक तकनिक तक आसानी से पहुँच पाएंगे यही नहीं टैली मेडिसीन के माद्यम से अब दूर सुदूर के गाउं में भी सस्ता और प्रभावी इलाज गरीब को घर बैटे ही दिलाना संभव हो पाएगा आपको मालूम है पहले अगर रेलवे में कहीं आरक्षन करना होता था तो गाउं से शहर जाना पड़ता था कतार में खड़ा रहना होता था और रेलवे का आरक्षन के लिए हमें जाना पड़ता था आज कॉमन सर्विस सेंटर में जाकर के अपने ही गाउं में आप रेलवे का रिजर्शन कहीं और जाना है तो उसका रिजर्शन असानीचे करा सकते हैं क्यों इंटरनेट की सुभी जाब हमारे किसानों को भी इसका बहुत बड़ा लाब मिलेगा इसे किसानों को खेती से जुड़ी हर आधुनिक टेक्निक नई फसलों नए बीजों नए तौर तरीकों और बदलते मौसम की जानकारी रियल टाइम में मिलनी संबव हो पाएगी यही नहीं अपनी उपच के व्यापार कारोबार को पूरे देश और दुनिया में पहुंचाने में भी उनको जादा सुविजा होगी एक प्रकार से गाउं को अब शहरों की ही तरह हर सुविधा घर बैठे मिले इसके लिए जरूरी इंफासेक्टर तयार किया जा रहा है साथियों इतियास साक्षी है कि दुनिया भर में उसी देश ने सबसे तेज तरकी की हैं जिसने अपने इंफास्टरक्टर पर गंबीरता से निवेश किया है लेकिन भारत में दसकों तक ऐसा रहा कि इंफास्टरक्टर के बड़े और व्यापक बनला उड़ाने वाले प्रोजेक्ट पर उतना ध्यान नहीं दिया गया बिहार तो इसका बहुत बड़ा भुक्त भोगी रहा है साथियों ये अटल जी की सरकार थी सबसे पहले जिसने इंफास्टरक्टर को राजनिती का विकास की योजनाओं का प्रमुख आधार बनाया था नितिश जी तो तम उनकी ही सरकार के रेल मंत्री थे उन्हें इसका और जादा अनुबव है उन्होंने गवर्नेंस में उस बड़लाव को और करिम से देखा है साथियों इंफास्टरक्टर से जुड़े प्रोजेक्ट पर अब जिस केल पर काम हो रहा है जिस पीड पर काम हो रहा है वो अभुत पुर्व है 2014 से पहले की तुलना में आज हर रोच दो गुनी से भी तेज गती से हाइवे बनाए जा रहे हैं हाइवे निर्मान पर होने वाले खर्च में भी 2014 से पहले की तुलना में लगभक पांच गुना बडोद्री की गई है आने वाले चार-पांच सालों में इंफास्ट्रक्चर पर 110 लाग करोड रुपिये से जादा खर्च करने का लक्ष रखा गया है 110 लाग करोड इसमें से भी 19 लाग करोड रुपिये से अधीक के प्रोजेक सिर्प हाइवे से जुड़े हैं साथियों रोड और कनेक्टिविटी से जुड़े इंफास्ट्रकों विस्तार देने के इन प्रयासों का बिहार को भी भरपूर लाब हो रहा है पुर्वी भारत पर मेरा विशेद ध्यान है 2015 में गोशीत प्रोजेक के तहट 3000 किलोमेटर से अधीक के नेशनल हाइवे प्रोजेक की गोश्रा की गश्रा की गश्रा की इसके अलावा भारत माला प्रोजेक के तहट भी लगबग शाड़े 600 किलोमेटर नेशनल हाइवे का निर्माण किया जा रहा है आज बिहार में नेशनल हाइवे ग्रीड को गति दी जा रही है पूर्वी और पस्चिमी बिहार को जोडने के लिए फोर लेनिंग के पाँच प्रोजेक्स उत्तरी भारत को दक्षिन भारत से जोडने के लिए 6 प्रोजेक्स पर काम चल रहा है आज भी जिन हाइवे जोडने के प्रोजेक्स का नेशनलान नयास किया गया है उनसे बिहार के तमाम बड़े शहरों का सड़क, संपर्क और मजबूत होने वाला है साथियों बिहार की कनेक्टिविटी में सबसे बड़ी बाधा बड़ी नदियों के चलते रही है यही कारण है कि जब PM पैकेज की गोशना हो रही थी तो पूलों के निर्मान पर विशेश ध्यान दिया गया था PM पैकेज के तहट गंगा जी के उपर कुल 17 पूल बनाए जा रहे हैं और अभी सुसिल जीने बड़े विस्तार से उसका बड़ा खाका आपके सामने रखा और जिसमें से अधिकतर पूरे हो चुके हैं इसी तरह गंड़क और कोशिक नदियों पर भी पूलों के निर्मान किया जा रहा है इसी कडिशी में आज चार लेन के तीन नए पूलों का सलान्यास हुआ है इसमें से दो पूल गंगा जी पर और एक पूल कोशी नदी पर बनने वाला है इनके बनने पर गंगाजी और कोशी नदी पर फोर लेन के पूलों की ख्षमता और बढ़ जाएगी साथियों बिहार की लाइफ लाइफ लाइन के रूप में हम सब जानते मश्मूर मातमा गांदी से तू उसके हाल भी हमने देखे हैं दुर्दशा भी देखी हैं मुसीबत भी देखी हैं आज नए रंग रूप में वो सेवाई दे रहा हैं लेकिन बढ़ती आबादी और भविश्य की जरूरतों को देखते हुए अब महतमा गांदी सेतू के समांतर चार लेन का नया पूल बनाये जा रहा है नये पूल के साथ आठ लेन का पहुच पद भी होगा इसी तरह गंगा नदी पर ही विक्रम शिला सेतू के समांतर बनने वाले नये पूल और कोशी नदी पर बनने वाले पूल से विहार की कनेक्टिविटी और सुधरेगी साथियों कनेक्टिविटी एक ऐसा विशह है जिसे टुकड़ों में सोचने के बजाएं संप्रुनता में सोचना होता है एक पूल यहां बन गया एक सड़क महां बन गई एक रेल रूट उधर बना दिया एक रेल वे स्टेशन इधर बना दिया इस तरह की एप्रोच ने देश का बहुत नुक्षान किया है पहले सड़कों का हाइवे का रेल नेटवर्ट से कोई वास्ता नहीं रहता था रेल का पॉड से और पॉड का एरपोर्ट से कभी नाता नहीं रहता था 21 सदी का भारत 21 सदी का भिहार अब इन सारी पुरानी कम्यों को पीछे छोड़कर आगे बढ़ रहा है आज देश में मल्टी मोडल कनेक्टिविटी पर बल दिया जा रहा है अब हाइवे इस तना बन रहे हैं कि वो रेल रूट को एर रूट को सपोर्ट करें रेल रूट इस तरह बन रहे हैं कि वो पौर्ट से इंटरकनेक्टेड हो यानि सोचें सोच यही है कि याता यात का एक साधन दूसरे साधन को सपोर्ट करें इससे लोजिस्टिक को लेकर भारत में जो समस्याय रही है वो भी बहुत हद तक दूर हो जाएगी साधियों इर्फा स्ट्रक्चर के विकास के सबसे ज़्यादा लाब समाज के सबसे कमजोर वर्ग को होता है गरीब को होता है इससे हमारे किसानों को भी बहुत अधिक लाब होता है किसानों को अच्छी सडके मिलने से नजियों पर पूल बनने से खेत और शहरों के मार्केट की दुरी कम हो जाती है साथियों कल देश के समस्त ने देश के किसानों को नए अधिकार देने वाले बहुत ही बहुत ही एहतियासिक कानूनों को पारित किया है ये देश के लोगों को देश के किसानों को मैं आज जब बिहार के लोगों से बात कर रहा हूं समय पूरे हिंदुस्तान के किसानों के हाथ पाउं बांदे हुए थे